नमस्कार, आज आपको एक छोटी सी स्टोरी, बहुत ही मोटिवेशनल वीडियो है, आपकी आँखें खुल जाएँगी। बहुत ध्यान से सुनिए। बहुत छोटी सी बात है, लेकिन ये बात पर अमल करना। एक सेठ जी थे। एक गरीब होते हैं तो उनसे लोग गरीबी, गरीब नहीं कहते हैं, अगर वो बड़ा आदमी बन जाए तो उसे सेठ कहते हैं। सेठ बहुत ही अमीर थे। सेठ की तमाम फैक्ट्रियाँ, बहुत बड़ा कारोबार था कि उन्हें खुद नहीं मालूम था मेरा कितना बड़ा कारोबार है, इतनी इनकम है, इतनी प्रॉपर्टी है। उन्होंने अपने मैनेजर को बुलाया, उससे कहा, मेरे पास कितनी संपत्ति है, कितना पैसा है, मुझे बताओ। मैनेजर ने कहा, सर मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, दस पंद्रह दिन का, मैं आपको बताऊंगा। पंद्रह दिन बाद मैनेजर आया हाथ हिलाते हुए। फिर सेठ ने कहा, आपने बताया मेरे पास कितना धन है? तो उसने कहा, मैनेजर ने, कि आपके पास बहुत सारी संपत्ति है, इसका कोई अवलोकन नहीं कर सकते हैं। सेठ ने उससे उसे फटकारा फिर से कि जाओ, मेरी सारी संपत्ति, सारे बिजनेस का कैलकुलेट करके मुझे बताओ। अब वो मैनेजर जाता है, फिर से भाई जोड़ता है उनकी सारी प्रॉपर्टी और संपत्ति को, और सेठ जी से कहता है कि सर आपके पास इतनी धन और दौलत है कि आपकी दस पीढ़ी, दस जनरेशन आपके मरने के बाद में बगैर काम किए हुए, बगैर बैठकर खा सकते हैं। जब सेठ जी ने सुना कि मेरी दस पीढ़ी खा सकती हैं बगैर काम किए हुए, तो मैं कितना पैसा वाला हूँ। बताओ, जिसके दस पीढ़ी खा सकती हैं तो कितना पैसा वाला होगा वो। अब उनके मन में एक सवाल चलने लगा, टेंशन होने लगी कि भाई दस पीढ़ी तो खा लेंगी, मगर ग्यारहवीं पीढ़ी क्या करेगी।
कहते हैं लालच कभी पूरा नहीं हुआ, मन कभी भरा नहीं दौलत से। देखिए सेठ के मन में ये सवाल गूंजने लगा। सेठ को टेंशन होने लगा कि बताओ दस पीढ़ियाँ मेरी खा लेंगी बैठ के, मगर ग्यारहवीं क्या करेगी। अब सेठ जी ये बात अगर अपने लड़का बेटा से कहें तो बेटा पागल समझेगा, अपनी पत्नी से कहें तो वो भी पागल समझेगी, ये कब की सोच रहे हैं। अब सेठ जी टेंशन में पड़ गए कि मैं करूं तो क्या करूं। अब क्या होता है, उनके पास में ही एक व्यास जी भागवत कर रहे थे। अब सेठ जी वहां पहुंच गए, भागवत सुनने के लिए नहीं, सोचा कि मैं भागवत भी सुन लूँगा और वो गुरु जी से इसका सवाल का जवाब भी पूछ लूँगा। अब सेठ जी गुरु जी के पास पहुँचे। दिन में भागवत हो रही थी, शाम को जब भागवत का समापन हुआ, गुरुदेव बैठे जो आचार्य थे भागवत कर रहे थे, उनके चरणों में सेठ जी गिर गए और उन्हें प्रणाम करते हुए कहा, हे आचार्य, आप भगवत गीता के ज्ञानी हो, मुझे बताओ, मेरे सवाल का जवाब दो। मैंने अपने मैनेजर से संपत्ति का कैलकुलेशन कराया तो उसने कहा आपकी दस पीढ़ी बैठकर खा सकती है बगैर कोई काम किए हुए। मैं ये आपसे कहना चाह रहा हूँ, जब मेरी दस पीढ़ी खा सकती हैं तो ग्यारहवीं पीढ़ी मेरी कैसे खाएगी, मुझे क्या करना चाहिए। भगवत गीता के आचार्य वेद व्यास जी जो कथावाचक थे, उन्होंने कहा सेठ जी मैं इसका आपको मंत्र बताता हूँ, ध्यान से सुनिए। जो आपके घर से चौथी गली जाती है, उधर रास्ते में गरीब लोगों की बस्ती है, लास्ट में चले जाना, वहाँ पर एक झोपड़ी है, वहाँ एक वो माता रहती हैं, उन्हें कुछ, उन्हें आधा किलो आटा दान दे देना। जब ये सेठ ने ये बात सुनी, सेठ को तो सिर्फ सवाल का जवाब चाहिए था। सेठ ने तुरंत अपने नौकर को फ़ोन किया कि जाओ एक बोरी आटा लाओ और गाड़ी पर लदवा कर देना जाके। सेठ जी स्वयं गए, देखते हैं झोपड़ी में एक बूढ़ी माँ है, वहाँ आवाज़ लगाते हैं। सेठ जी कहते हैं माता बाहर आओ। माता बाहर आई, क्योंकि माता बहुत ही गरीब थी।
सेठ जी ने कहा, माता, मैं बहुत बड़ा दानी हूँ, मैंने बहुत लोगों को दान दिया है, क्योंकि सेठ जी अब लंबी लंबी छोड़ने लगे हैं। जिसने कभी एक कील, एक पैसा दान नहीं दिया हो, वो एक बोरी आटा क्या दान देगा। अब माता से लंबी लंबी छोड़ रहे हैं कि मैं आपको ये आटा की बोरी देने आया हूँ, आप ले लो। माता कहती है, सेठ जी मुझे बोरी नहीं चाहिए आपकी। सेठ जी को गुस्सा आया, लेकिन गुरु जी के बताए बताए हुए मार्ग पर चलना भी था। कहा, अच्छा एक बोरी नहीं लोगी तो दस किलो ले लो। उन्होंने माता ने कहा, मैं दस किलो भी नहीं लूँगी। तब सेठ बोले, पाँच किलो ले लो। बोले, पाँच किलो भी नहीं चाहिए मुझे, आज मेरे खाने का इंतजाम हो गया। कहा तो दो किलो ले लो। माता ने कहा हाथ जोड़कर, मुझे नहीं चाहिए आपका आटा, क्योंकि मेरा खाने भरे का इंतजाम हो गया, मेरा तो पेट भर गया। कहा सेठ लास्ट में यही बोला कि अगर माता आपको आटा नहीं चाहिए, मेरा सिर्फ आधा किलो ले लो। माता ने कहा, चलो आधा किलो ले लेता हूँ, क्योंकि मैंने आज का खा लिया, आज तो मेरा पेट भर गया, कल का तो कल देखा जाएगा, मुझे कल की चिंता नहीं है। जब कल मुझे भगवान सुबह उठाएगा तो मेरे खाने का इंतजाम खुद कर देगा। अब माता ने ये बात कहा कि कल मुझे भगवान के ऊपर भरोसे छोड़ दिया है कि मैंने आज का देखो, कल का मत देखो। जब ये बात सेठ ने सुनी कि वास्तव में मुझे मेरे सवाल का जवाब मिल गया। जब सेठ ने, सेठ का आज का तो भरोसा नहीं, सेठ ग्यारहवीं पीढ़ी का सोचने लगा, जबकि इतनी उसके पास दौलत है, दस पीढ़ियां वो बैठकर खा सकती है। फिर भी उसके मन में इतना लालच था कि मैं ग्यारहवीं पीढ़ी को भी बैठ के खिलाऊंगा। लेकिन जब भगवान के भक्ति में जिज्ञा, गुरु जी ने उसे मंत्र दिया, उस बूढ़ी माँ के पास गया जिसने केवल उसे लालच दिया कि तुम एक बोरी आटा ले लो, मगर माँ ने लालच स्वीकार नहीं किया, सिर्फ आधा किलो जबरदस्ती आटा दे के सेठ लौट आया। कहते हैं अगर खुशी होना है तो थोड़े में खुश हो सकते हो, अगर नहीं खुश हो तो आपके पास कितनी भी दौलत हो, कितनी भी शोहरत हो, आप खुश नहीं रह सकती हो। इसीलिए कहते हैं अगर आपके पास थोड़ा है तो थोड़े में ही सब्र करो, लालच मत करो। जैसे सेठ ने दस पीढ़ियों उसकी बैठ के खा सकती उसे ग्यारहवीं की चिंता रह गई, टेंशन हो गया। लेकिन उन माँ से पूछो जो गरीबी, जो आज काम करते हैं उन्हें कल की चिंता नहीं कि कल कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा। आज की वीडियो आपको कैसे लगी, लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।